नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका SDR Education में और हम बात करने वाले हैं एक important doubt के बारे में जो कि लोगों को NTA net exam के form में आ रहा है देखिए जातर लोगों को photo को लेके rules clear नहीं है तो मैं आपको कुछ rules बता देता हूँ जो कि photo को लेके आपके दिमाग में clear होने चाहिए ताकि आप form में कोई भी गलती ना करें क्योंकि अक्सर ये गलतिया थोड़ी महंगी पर जाती है अगर आप NTA net की तयारी कर रहे हैं तो paper 1 के लिए आप हमारी free classes ले सकते हैं रोज रात को 9 बजे class होती है और 11 बजे class हो रही है उन सभी के link और सभी important unacademy की classes के link आपको description और पहले comment में मिलेंगे तो वहां से कर ले देखें बात करते हैं NTA ने recently अभी एक browser जारी किया था जिसके अंदर उन्होंने पूरी जानकारी दी है उनके rules की और ये 69 pages का है तो यहाँ पर photo को लेके क्या rules लिखें है page number 16 पर देखना मैं आपको telegram group का link दे दूँगा उसके अंदर मैं ये browser डाल रहा हूँ आप वहां से download कर लिए जो हमारा free study group है telegram का तो देखिए यहाँ पर step 3 में लिखा है कि legible scanned images आपको upload करनी है जो एक recent photograph हो JPG, JPEG के format में 10KB से 200KB के बीच में और color या black हो सकती है मतलब कि color photo हो या black and white photo हो चलेगा 80 precision आपका बिना mask के चेहरा दिखना चाहिए और visible होनी चाहिए उसमें आपके कान against white background ये भात specifically लिखी है तो थोड़ा ध्यान दीजेगा जिनकी भी photo white background में नहीं है कोशिश करिएगा कि नई photo के चाके ही form भरना अब इसके 18 number page पे rules कुछ और लिखे हैं जो कि photo को लिखे है वो भी आपको एक बार बताने बहुत ज़रूरी है देखिए candidate की जो photograph है उसको लेके 18th page पे rule है कि photograph must be taken on और after 1-10-2020 के बाद की photo होने चाहिए जो कि 6 महिने का generally rule चल रहा है photo हो लेके तो यहाँ पर हमें यह समझना होगा कि इन्होंने लिखा है preferably indicating clearly the name of the candidate along with the date of taking the photograph तो नाम और आपकी जो date है वो mention करते वे preferable है, compulsion नहीं लगाया है इन्होंने तो लेकिन अगर आप नई photograph खिचाई रहे हो, form अभी भरना बाकी है तो मैं यही कहूंगा कि एक इस तरीके की photo खिचवा लिजे, यहाँ आपका नाम आएगा, यह आपकी date हो गई और white background के इधर आपके जो है वो ears भी visible होने चाहिए और white background होना चाहिए photo का ताकि आपको कोई भी समस्या का सामना ना करना पड़े अगर आप चश्मा लगाते हो regularly तो ही चश्मा लगाईएगा, गौगल में ली गई फोटो कभी मत अपलोड करिएगा, कैंसिल हो जाएगी computer generated या फिर कोई भी editing की भी photo मत डालिएगा, वो accept नहीं होगी और उसका error आजाएगा तो I hope कि ये rule आपको clear हो गया होगा, दुबारा सुन लो कि photo wide background पे होनी चाहिए उन्होंने clearly लिखा है, आपके कान visible होने चाहिए थोड़े बहुत और दूसरी बार आपको wide background के against photo खिचानी है और preferable ये है कि आपका नाम और आपकी जो date है photograph की वो लगी होनी चाहिए, नहीं भी लगी है, form तब भी भर दिया, आपने कोई दिक्कत नहीं है, preferable ही लिखा है, लेकिन अगर नए सिरे से खिचा रहे हो, तो मेरा तो कहना यहीं रहेगा, कि आप इन rules को धान में रखके ही photo क पिशालो ताकि आगे भी दिक्कत, ना आए 6 महीने तक कोई भी form भरो, तो शुक्रिया, चैनल को सब्सक्राइब करिए, सभी important information आपको मिल जाएगी यहाँ पर, और कोई वीडियो आपको चाहिए हो, तो comment कर देना, रोज रात को 9 बजे की free class किया करो, जो हमारी an academy पे आती ह उसका link description और पहले comment में है, सभी important classes के link telegram में है, telegram join कर लीजे, जो कि free study group है, वहाँ पर बहुत सारे ऐसे PDF हैं, जो आपकी paper one की तयारी में बहुत मदद करेंगे, शुक्राइब